मेंस के लिए, जेंट्स के लिए कुर्ता आप घर पे बना सकते हैं, बहुत आसान है, बहुत टफ नहीं है। तो इसके लिए measurement क्या-क्या होने चाहिए ये अभी हम देखेंगे। एक छाती का नाप अगर आपके पास है तो छाती के नाप से हम बाकी सारे measurement कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये आज हम कैलकुलेशन देखेंगे। मैंने अभी बात बताया कि चेस्ट एक साइज measurement होने से बाकी के सारे measurement आप कैलकुलेट कर सकते हैं। measurement को अच्छी तरह से समझ लें और कैलकुलेट करके रख लें। मंडे को हम इसके लिए drafting बनाएंगे। तो सबसे पहले लंबाई की बात करते हैं। जो भी चेस्ट साइज होगा उसमें चार इंच जोड़ेंगे तो लंबाई का नाप आ जाएगा। यहाँ पर एक बात और बताना चाहूँगी मैं कि आपके पास अगर तैयार कुर्ता है तो उससे भी नाप ले सकते हैं और ये जो measurement कैलकुलेशन है इसके साथ मैच कर सकते हैं। क्योंकि कुर्ता एक ढीला गारमेंट है तो आप सिर्फ लंबाई का नाप जो है वो करेक्ट आप बॉडी पे मेज़र कर सकते हैं या तैयार कुर्ते पे मेज़र कर सकते हैं, जैसे कि स्लीव लेंथ या कुर्ते की लंबाई। बॉटम फ्लेयर जो होता है कुर्ते का सबसे चौड़ा पार्ट होता है, तो इसके हिसाब से ही हमें कपड़ा फोल्ड करना होता है। तो इस इसका measurement लेना बहुत ज़रूरी है। तो ऑन फोल्ड, जैसे आगे का भाग हम फोल्ड पे रखेंगे, पीछे का भाग अलग से हम फोल्ड पे रखेंगे, तो इसके फोल्ड पे चेस्ट को फोर से डिवाइड करेंगे जितना आएगा। जैसे अगर फोर्टी साइज है, टेन आएगा फोर से डिवाइड करने पर, तो प्लस फोर ऐड करेंगे तो फोर्टीन इंच हो जाएगा। इस फोर्टीन इंच को जब खोलेंगे तो ये ट्वेंटी एट हो जाएगा। आर्म होल लेंथ कितना होगा, बगल की लंबाई कितनी होगी, चेस्ट को फोर से डिवाइड कर लीजिए और उसमें minus one and half inch कर दीजिए तो आपका chest arm hole length measurement आ जाएगा। गले की चौड़ाई के लिए चेस्ट को ट्वेल्व से डिवाइड कर दीजिए, जितना आएगा उतना नेक विड्थ होगा, और उसमें अगर आप टू इंच ऐड कर देंगे तो आपका फ्रंट नेक लेंथ होगा। प्लैकेट जो होता है वो कुर्ते में जनरली जो हम मीडियम साइज का लगाते हैं उसके लिए measurement आप जैसे चेस्ट डिवाइडेड बाय फोर करके इसमें टू, टू इंच जोड़ देंगे तो आपका जो है जनरल जो कुर्ता का प्लैकेट है ये कुर्ता का प्लैकेट लेंथ आ जाएगा।
लॉन्ग लेंथ प्लैकेट के लिए चेस्ट डिवाइडेड बाय फोर में पाँच इंच जोड़ देंगे तो ये वेस्ट लाइन तक लंबा प्लैकेट हो जाएगा। फुल स्लीव लेंथ की लंबाई होगी चेस्ट का जो साइज़ है उसका आधा, जैसे अगर 40 चेस्ट है तो उसका आधा 20 हो जाएगा और प्लस फाइव इंच ऐड करेंगे तो 25 इंच स्लीव की लंबाई होगी। ये पाँच से छः इंच जोड़ सकते हैं, डिपेंड्स, किसी किसी के हाथ लंबे होते हैं तो उस हिसाब से आप measurement ले सकते हैं। स्लीव का जो बॉटम होता है वो लूज़ होता है, इसको बॉडी पे मेज़र करना मुश्किल है। इसके लिए जो चेस्ट साइज़ है उसको छः से डिवाइड कर दीजिए और जितना आएगा उसमें आधा इंच आप सिलाई के लिए एक्स्ट्रा जोड़ेंगे तो ये स्लीव का बॉटम measurement होगा। जैसे अगर 40 साइज़ चेस्ट है, सिक्स से डिवाइड करेंगे तो इसका कैलकुलेशन 6.66 आएगा। तो ये फोल्ड पे है, इसको खोलेंगे तो 12 टू 13 इंचेस होगा। पॉकेट की जो लंबाई होती है कुर्ते में, इसके लिए जो चेस्ट होता है उसके उससे फोर डिवाइड करेंगे और प्लस थ्री इंच ऐड करेंगे तो पॉकेट की लंबाई आएगी। जैसे 40 चेस्ट का अगर डिवाइड करेंगे तो 10 आएगा, 10 प्लस थ्री थर्टीन इंच पॉकेट की लंबाई होगी। पॉकेट की चौड़ाई भी सेम ही होगी, जितना आपका लंबाई है उतना ही चौड़ाई होगा, आधा इंच केवल माइनस कर दीजिए तो ये फोल्ड पे पॉकेट की टोटल चौड़ाई होगी। जैसे ये पॉकेट की लंबाई तेरह इंच आ रही है तो ये तेरह इंच को फोल्ड करेंगे तो साढ़े छः इंच एक तरफ विड्थ होगा। मैं एक बार फिर से आपको measurement ठीक से दिखा देती हूँ, आप इसको पॉज करके नोट डाउन कर सकते हैं और कैलकुलेट करके रख लीजिए। मंडे को मैं इसके लिए drafting बताऊंगी। Front, back, sleeves, placket, collar, pocket, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो आप कैलकुलेशन करके तैयार रहें मंडे को।